चाहिए। वाइफ के लिए ये वीडियो स्पेशल वाइफ के लिए। वो क्या है, जल्दी जल्दी में केस कर देती हैं, बाद में उनको दिक्कत होती है। तो prevention is better than cure, तो उसी बारे में बात करेंगे। हम ऐसे लोगों को जानते हैं, क्या करते हैं वाइफ लोग, पहले केस कर देती हैं, मतलब जोश जोश में आके भाई इसने साथ मेरे साथ ये किया वो किया फलाना दिखाना। एक्चुअली क्या है, उनको खुद पता तो होता नहीं है, वो लेती हैं किसी फैमिली का सहारा, तो वो फैमिली वाले जाते हैं अपने किसी फैमिली लॉयर के पास, वो बोलते हैं भाई ऐसा ऐसा हुआ है, वो डाल देता है केस। फिर जब वाइफ सब कुछ होता है तब उसको पता चलता है कि यार मैंने चार सौ अट्ठानवे डाला है, ये डाला है, वो डाला है, मेरे साथ तो कुछ हुआ ही नहीं है, ये सब क्या लिखवा दिया तुमने, ये वो फलाना ढिकाना। फिर लगता है टाइम। मतलब कहने का मतलब ये है कि होना रूल, जनरल रूल ये होना चाहिए कि पहले तुम उसके बारे में पढ़ो फिर उसको करो। यहाँ क्या होता है, पहले कर देते हैं फिर उसके बारे में पढ़ते हैं, फिर यूट्यूब पे आते हैं, देखते हैं क्या है क्या नहीं है, क्या है इसमें क्या होता है, फिर देखते हैं अरे यार मैंने तो ये गलत कर दिया। मैं ऐसे ऐसी इतनी वाइफों को जानता हूँ, केस कर देती हैं, बाद में उनको पता चल जाता है, चलता है कि यार इसमें तो ये होता है, अच्छा ये इसलिए डाला जाता है। गलती उनकी भी नहीं है, गलती उनके एडवोकेट की है, उनकी फैमिली वालों की होती है, वो डलवा देते हैं, फिर बाद में झेलना तो उसको ही पड़ता है ना भाई। हम्म, तो अब करेंगे हम बात असली मुद्दे की। तो यार देखो, कोई भी केस करने से पहले ना आप तीन चार चीज़ें वो जान लो। पहली बात तो इंडिया में जजेस की बहुत कमी है, बहुत ज़्यादा कमी है। हम सोचते हैं ना कि यार अभी केस डाला है तो अभी ही रिलीफ मिल जाएगा, ये हो जाएगा, बहुत टाइम लग रहा है। हाँ, बहुत सारे क्लाइंटों का क्वेश्चन आता है कि सर बहुत टाइम लग रहा है, ये लग रहा है, क्या करें क्या करें। तो भाई वो टाइम तो लगेगा ही है, नंबर ऑफ़ जजेस लिमिटेड है, केस इतने सारे हैं, बहुत केसेस है ना, हर दिन केसेस हैं। अभी हम बात कर रहे हैं केस डल गया होगा, अब हम कल वीडियो बना रहे होंगे तब केस डल गया होगा, तो केस तो डलते रहते हैं, लेकिन हर दिन जज थोड़ी ना भर्ती होते हैं ना, हर दिन जज भर्ती नहीं होते, तो उसका बर्डन किस पे आएगा, आम जनता पे। तो तुम्हारा तो टाइम लगेगा ही मेरे भाई। और दूसरा, कोर्ट को नेचुरल जस्टिस फॉलो करना पड़ता है, दोनों पार्टी की सुननी पड़ती है, तो टाइम तो लगेगा ही ना। ओके, हम्म, तो ये ना कहना कि बाद में कि टाइम लग रहा है ये लग रहा है, तो आप पहले ही जान लो। सिविल केसेस में जो ये फैमिली मैटर होते हैं इनमें टाइम लगेगा ही भाई, लगेगा। नॉर्मल केस भी खा जाता है छः से आठ महीने या एक दो साल तो खा ही जाता है। फिर क्या होता है, टाइम जाता रहता है जाता रहता है, फिर वाइफ सोचती है अरे यार ना इधर की ना उधर की ना इधर की उधर की। तो भाई कोई भी केस करने से पहले ना उसके बारे में जान लिया करो। टाइम तो लगेगा, देखो भाई टाइम तो लगेगा, और ये हर स्टेट टू स्टेट डिपेंड करता है। अगर तुम यूपी से बिलोंग करते हो, राजस्थान से बिलोंग करते हो तो टाइम लगेगा ही। और पहली, हाँ एक बात और बता दूँ, राजस्थान में तो बहुत करप्शन है। कभी तो गाइस सेकंड बात आती है बेल की। पहली हो गई टाइम की, टाइम लगेगा भाई, नंबर ऑफ जजेस मैंने बता दिया कम है और केसेस ज़्यादा हैं तो टाइम लगेगा। दूसरी आती है बेल की। तो यार देखो फैमिली मैटर में बेल आसानी से हो जाती है, कोई इशू नहीं है। बहुत सारी लड़कियों को ये होता है कि यार हम कहते हैं ना भाई, ऐसे लड़कियां बोलती हैं मैं जेल करवा के छोड़ूंगी, ये करवा के छोड़ूंगी, फलाना खाना। उनके मन में ये होता है कि हम जैसे केस करेंगे उनको अरेस्ट हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। तो देखो ऐसा नहीं होता, पहले इन्वेस्टिगेशन होती है कि भाई जो तुमने कंप्लेन या जो एफ आई आर करवाई है वो सच्ची भी है या नहीं। और पुलिस का काम होता है उस मतलब जो भी हुआ है इन्वेस्टिगेट करके उसकी चार्जशीट बना के कोर्ट में डाल देना बस। अब ऐसे ऐसे जजमेंट आए हुए हैं कि जैसे सात साल से अगर कोई नीचे उसमें पनिशमेंट है तो उसको हम मतलब अरेस्ट नहीं करेंगे, अगर बहुत ज़्यादा ज़रूरी हुआ तभी अरेस्ट करेंगे। तो वो इन्वेस्टिगेशन का इकतालीस ए का नोटिस भेज के उसको इन्वेस्टिगेशन में ऐड कर लेते हैं और उसको अरेस्ट नहीं करते।
तो कहने का मतलब ये है कि जैसे लोग सोचते हैं ना कि लड़कियां सोचती हैं कि अरेस्ट हो जाएगा, ये हो जाएगा, तो भाई इतनी जल्दी इतनी इतनी इतना आसानी नहीं है, ठीक है। अगर तुम ये सब सोच के केस कर रहे हो ना कि एकदम हो जाएगा, ये हो जाएगा, फिर बाद में पछता रहे हो, तो केस मत ही करो तो ही बढ़िया है, ठीक है। अब सॉल्यूशन क्या है वो बताएंगे हम बाद में। हम्म। हो गया बेल का, तो बेल देना ना देना वो कोर्ट का काम है। और हाँ, तो यही बातें हैं कि यार तुम इनको ध्यान रखो, क्योंकि बाद में क्या होता है पछताना पड़ता है लोगों को। बाद में सोचते हैं अरे केस कर दिया, टाइम लग रहा है ये, और उसको वो तो छूटा पड़ा है, वो तो खेल रहा है आराम से, वो मज़े ले रहा है, हमारी लाइफ ऐसी हो गई है ऐसे। तो रही बात बेल, देखो नॉन बेलेबल ऑफेंस में बेल वैसे तो मिलती नहीं है, पर क्या है वो कोर्ट की डिस्क्रिप्शन होती है, मिल जाती है। जो ज़्यादा ऑफेंस होता है ना, जो ज़्यादा सीरियस का ऑफेंस होता है, जैसे कॉग्निजेबल ऑफेंस होता है, मर्डर, रेप, इनमें तो मिलती नहीं है। हालांकि इनमें भी मिल जाती है, बट जनरल रूल है कि नहीं मिलती। और जो 498 होते हैं ये इनमें आसानी से मिल जाती है, क्योंकि यार देखो तुम्हें भी पता है हर घर में छोटी मोटी लड़ाई होती है, और इतना तो सीरियस ऑफेंस भी नहीं होता। क्रुएलिटी व्रुएलिटी ये तो मतलब होता है ना भाई, आजकल झूठे ही चल रहे हैं, असली वाले तो पहले होते थे बहुत पहले, अब तो कहाँ ही होते हैं। अब तो बस छोटा मोटा डिस्प्यूट बना या फिर कुछ भी हुआ केस कर दिया। तो अगर वाइफ इस वहम में है ना कि ये कर देंगे वो कर देंगे, तो भाई इन इस वीडियो को देख लो ढंग से 2-3 बार और समझो, नहीं होता, क्योंकि तुम्हारी life at the end of day तुम्हारी लाइफ इफेक्ट होती है। इसलिए बनाते हैं वीडियो कि यार तुम समझो। पहले तो सब यही बोलते हैं वो करवा देंगे, ये करवा देंगे, वो करवा देंगे, पहले आप प्रोविजनों को तो पढ़ो। बेल मिल जाती है, आसानी से मिल जाती है, ठीक है, और टाइम तो लगेगा ही। फिर तुम्हारी घर से एंट्री निकल जाती है, वो अपना आराम से मज़े लेके आ रहा होता है, लड़कियाँ लाता है अपने घर पे, तुम उम्मीद में कब मिलेगा जस्टिस, कब मिलेगा जस्टिस। तो जस्टिस ऐसे थोड़ी ना मिलेगा, जस्टिस मिलेगा स्मार्ट वर्क से। हम्म, और बहुत सारे केसेस तो फेक होते हैं यार, तुम्हें पता है, हम्म, तुम्हें वाइफ को भी खुद पता है, खुद वाइफों को पता है, खुद ऐसी ऐसी लड़कियां हैं भाई, मैं इतनी लड़कियों को जानता हूँ 498 का केस कर देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे, फिर बाद में सोचती हैं अरे हम तो पछता रहे हैं, ये हो रहा है, बाई मिस्टेक हो गया, ये हो गया। तो भैया ऐसी मिस्टेक मत करो। ये वीडियो वैसे उनके लिए है जो करना चाह रही है केस, तो इस वीडियो को देख लो, समझ लो, फिर सोच समझ के ही केस किया करो। हम्म, और हो सके तो सॉल्यूशन ये है, हो सके तो अपना मैट्रिमोनियल जो डिस्प्यूट है वो घर में ही निपटाओ, ठीक है, बातचीतों से ही निपटाओ, बातचीतों से। वो कहते हैं ना दो वर्ड बोल के इंसान को, दो वर्ड प्यार के इंसान को बदल देते हैं। तो भैया आपस में निपटाओ, कोर्ट कचहरी मत जाओ। कोर्ट जाओगे तो टाइम लगेगा, पैसा लगेगा, और तुम्हारा अच्छा मतलब लाइफ अफेक्ट हो जाएगी बहुत तगड़ी वाली।